वैग्यानिक तो था आकेलोजिस इस दुनिया को और बेहतर ढंग से समझने के लिए लगातार नए नए चीज़ों की खोज में लगे रहते हैं। ऐसी ही खोजों के दौरान कभी कभी ऐसी चीज़ें भी मिल जाती हैं चो हर किसी को हैरान कर जाती हैं। तो चलिए आपको इस वीडियो में ऐसी ही दस हैरान करने वाली चीज़ों के बारे में बताते हैं जिनका हाल ही में पता चला है। अक्टोबर 2020 में एरान के कुर्दस्तान प्रांट में खोदाई का काम चल रहा था। खुदाई के दौरान एक बेहद पुरानी कब्र में जिसमें इनसान का कंकाल था। वो अपने समय में सैनिक था जिसकी मृत्यों योद्ध के दौरान हो गई होगी इससे सम्मान से अंतिम विदाई देने के लिए ही इस मिट्टी के जार कौपियों किया गया होगा आपको क्या लगता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज के समय में जाली या नकली नोटों का कारोवार काफी बड़े सतर पे फैला हुआ है लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जाली पैसों का खेल आज से नहीं बलकि हजारों साल पहले से खेला जा रहा है चान्दी के सिक्कों के खोज 1220 से से पहले के गई थी इसरेल के आसपास वाले शित्रों में उस समय चान्दी बेहत कम मात्रा में मिलता था उस समय चान्दी के सिक्कों का चलन था और चान्दी बहुत कीमती मना जाता था ऐसे में वहां लोगों ने चान्दी के नकली सिक्के बनाने शुरू कर दिये इस बात का खुलासा हाली में हुआ है दुरसल इस्रेल के अलग-अलग शहरों में खुदाई के दौरान 1220 के आसपास के 35 चांदी के सिक्के मिले थे जब इन सिक्कों के गहराई से लैब में जांच की गई तो पाया गया कि इन में से 8 सिक्के ऐसे हैं जो नकली थे इन सिक्कों का बाहरी पर अचांदी का था लेकिन अंदर घटिया क्वालिटी के तामबे का प्रयोग की आ गया था टिकसस शहर में खुदाई के दौरान 1000 से 14 साल पुराना एक कंकाल मिला इस कंकाल की जब जांच की गई तो पता चला कि इस कंकाल के शरीद में अभी भूजन का कुछ हिस्सा बचा हुआ था जो उसने अपनी जिंदगी में खाया था इसे उसका शरीर पचा नहीं पाया यही उसके पेट में जमे रह गये और यही उसकी दर्दनाक मौत का कारण बना कंकाल के अवशेश से लगभग एक किलो के आसपस टेड़ों के अवशेश प्राप्त हुए थे वोल्ड वाइड लाइफ नाम की संस्था जौमनी में मौझूद बे ओफ गेल्टिंग में मचली पकड़ रही थी जब मचली पकड़ने के लिए उसने एक बार समद्र में जाल फेका और बाहर खीचा तो जाल में उसे कुछ अजीब हो गरीब चीज दिखाई थी जब जाल से उसे निकाला गया तो पता चला कि ये एक मचीन है इस मचीन को आकेलोजिक डिपार्टमेंट को सौप दिया गया महां जांच परताल से पता चला कि ये नाजी सेना और दोरा उपयोग किया जाने वाला एक मचीन था इस मचीन को एनिगमा कहते हैं इस मशीन का उपयोग आम तोर पर नाजी सेना समुदरी जहाजों से सीक्रेट मेसेज भीजने के लिए क्या करते थी। माना जाता है कि ये मशीन संभवतेह दूसरे विश्योध के दोरान समुदर में समा गई थी। इतिहास से पता चलता है कि प्राचीन लोग हथियार बनाने के लिए जैनवरों के हड़ियों या पत्थरों का उपयोग या करते थे। का पूरा आइलेंड ही नौर्थ सी के नीचे समा गया था। कि आखर क्यों इस बच्चे को इस तरह जार में रखा गया होगा। इसरेल आकेलोजिकल डिपार्टमेंट के सदस से भी इस बात का जवाब नहीं वे पाए कि आखर किसी ने इस बच्चे को ऐसा क्यों रखा होगा। अभे भे सवाल का जवाब ढूंडा ही जा रहा है। बुल्गेरिया के एक शहर से बीसमी शताबदी के शुरुआत में एक बेहत पुराना भारी भरकम शिलापट मिला था। उस पर कई सारी बाते लिखे होई थी। जब उन बातों को विशेशग्यों के टीम ने समझना शुरू किया तो उन्हें एक हैरान करने वाली जानकारी प्राप्थ होई। ये शिलापट लगभग दूसरी शताबदी के आसपास की थी। उस पर जो जानकारी लिखे होई थी। उससे पता चला कि उस समय शेत्र में राजगदी को लेकर विवाद हुआ था। इस विवाद में शेहर के लोगों ने एक ऐसे व्यक्ति का समर्थन किया था। जो कि राजगदी पर बैठने के लायक नहीं था। इसी खुशी में इस शेहर के लोगों ने जीतने वाले को एक भारी भर कमदान दिया था। शिलापट पर लिखी गई बातों से पता चलता है कि उस समय के शासक सेप्टिमर सर्वस को साथ लग सोने के सिक्के दान में मिले थे। 3. Gardening Treasure हम खेतों में या कहीं खुदाई के दोरान सोने के सिक्के मिलने की बातें किसे कहानियों में ही सुनते आ हैं लेकिन ऐसा 2020 में इंगलेंड में एक परिवार के साथ सच में हुआ इंगलेंड के साथ हीस्टरन शहर में एक परिवार अपने घर पे ही खुदाई का काम कर रहा था इसी दोरान उन्हें मिट्टी के नीचे कुछ अजीब सा दबा हुआ दिखाए दिया जब खोद कर उसे बाहर निकाला गया तो सभी के होश उड़ गया एक सथ मिट्टी के नीचे 63 सोने के तथा एक चांदी के सिक्कों को रखा गया था इन सबी सिक्कों पर उस समय के ततकालीन समराटों की तस्वीरे थी लोगों की जैन में ये सवाल आने लगा कि आखर क्यों किसी ने इतने सोने के सिक्कों को मिटी के नीचे दबा कर रख दिया था खर इसका जवाब तो नहीं मिला लेकिन उस परिवार को खजाना जरूर नल गया लेकिन उन पेंटिंग्स के रहसे को आज तक दुनिया सुलजाने में लगे हुई है या लेॉनार्डो ने इसे अपनी पेंटिंग्स में उप्योग क्यों किया ये थोड़ा रहसे मही है कुछ वैग्यानिकों का मानना है कि क्योंकि ये पेंटिंग्स पुराने हो चुके हैं और इस दौरान ये कई लोगों के हाथों से गुज़रे हैं साथी लगातार वायू मंडल के सीधे संपर्क में भी रह रहे हैं हाली में इजिप्ट में इजिप्ट था जर्मनी के विशेश अग्यों ने मिलकर एक प्राचीन स्थल को फिर से रिस्टोर किया है इस थल लगभग 2000 साल पराना है इजिप्ट में इसे टेंपल ओफ एसना के नाम से जाना जाता है जब एक्सपोट्स ने इस थल पे काम करना शुरू किया और जब इसकी गहराई से साफ सफाई शुरू की तो इसमें जो कुछ देखने को मिला वो बेहत हैरान करने वाला था यहां जो पेंटिंग्स की गई है वो हजारों साल परानी है लेकिन देखने से लगता है इसे कल ही पेंट किया गया है इसके अलावा इसमें कई ऐसी रहसेमाई चीजे बनी हुई है जिसका जिक्र प्राचीन एजिप्शेन ग्रंथों में देखने को मिलता है ऐसे ही एक तारा मंडल का वर्णन यहां देखने को मिलता है लेकिन वास्तम में ये तारा मंडल हमारे आकाश गंगा में कहा है ये किसी को नहीं पता यही बात सभी को हरान करती है कि इस टेंपल में फिर किस तारा मंडल का जखर है तो दोस्तों ये थी आज के वीडियो इन खोजों में से आपको सबसे अच्छा या रहस्यमाई खोज क्या लगा कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर करना न भूले और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक ऐसी ही रोचक वीडियो जाते रहें धन्यवाद झाल